Hello all and welcome back again to Recognition IAS. Mains को नियर अबाउट 60 टू 70 डेज अब बचे हुए हैं, तो इस वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट है टाइम मैनेजमेंट और शेड्यूल करना। शेड्यूल करने में आपको आपकी मेंस की preparation along with optional subject ये आपको तैयार करनी होगी। इसमें आपको न सिर्फ केवल पढ़ना है, इसके साथ ही साथ रिवीजन भी करना है और क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करनी है। बेसिकली आपको रीड एंड राइट दोनों ही काम करना है। इस दोनों काम को करने के लिए obviously you need a strategy. तो इन this video हम लोग यही Strategy को ही स्ट्रेटजाइज करेंगे कि आखिर में क्या काम करना चाहिए, कैसे प्रिपरेशन करनी चाहिए एंड कैसे एक बेटर मार्क्स लेकर के आना है, आउटकम कैसे बेटर हो, उसके लिए बात करेंगे। इसमें हम लोग GS और साथ ही साथ में ऑप्शनल भी देखेंगे और एक Strategy भी बनाएंगे कि कैसे हमें आगे बढ़ना है। इनफैक्ट जो लोग भी टेस्ट सीरीज़ लिए हुए हैं उनके लिए भी एक Strategy रहेगी कि कैसे टेस्ट सीरीज़ को यूज़ किया जाए और कैसे एक बेटर प्रिपरेशन Strategy निकाल करके लाई जाए। मेंस के टॉपिक को अगर देखेंगे GS में तो हमारे पास पेपर वन आती है। इस पेपर वन में बेसिकली अगर आप देखेंगे तो there are four topics. एक है आपकी इंडियन हिस्ट्री की, दूसरी है Geography, तीसरी है वर्ल्ड हिस्ट्री और चौथी है आपकी इंडियन सोसाइटी। इन चार टॉपिक को मतलब दो फॉर्मेट में लिखा गया है। उसके पीछे सिंपल रीज़न यही है कि प्रीलिम्स में आपने इंडियन हिस्ट्री पढ़ी है और Geography पढ़ रखा है, लेकिन जो आपकी वर्ल्ड हिस्ट्री है और जो इंडियन सोसाइटी है अभी आपने नहीं पढ़ा है या फिर रिवीजन आपने नहीं किया होगा, एटलीस्ट आपके पास नोट्स होंगी। तो जो चीज़ आपने पढ़ रखी है आपके प्रीलिम्स में, अब आपको इसमें क्या करना है, केवल और केवल इसकी रिवीजन करनी है, प्लस साथ ही साथ में आपको इसकी क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है। तो यहाँ पर बेसिकली आपको कोशिश यही करनी है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लिखना शुरू करिए। Instead of revising the thing, better start revising with the questions. मतलब कि आप क्वेश्चन लीजिए, चीज़ों को देखिए और फिर उसके बेसिस पर रिवीजन करिए। It would be better और ये टाइम मैनेजमेंट करने के लिए भी ज़्यादा ज़रूरी होगा। इसके साथ ही साथ में आपको वर्ल्ड हिस्ट्री और इंडियन सोसाइटी भी पढ़ना होगा अलग से। बेसिकली ये एक नया टॉपिक रहेगा जिसके बेसिस पर आप जो है चीज़ों को नया नहीं रहेगी तो ऑब्वियसली पढ़ना भी पड़ सकता है यहाँ पर। पेपर टू में आपके पास आती है जैसे पॉलिटी एंड गवर्नेंस और फिर इंटरनेशनल रिलेशंस। अगेन यहाँ पर भी आपने पॉलिटी अपने प्रीलिम्स में कर रखा है तो क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए, लेकिन इंटरनेशनल रिलेशंस ये आपको पढ़ना पड़ेगा, ये आपको रीड करना पड़ेगा और ये थोड़े से बड़े लेवल पे रीड करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ से एक तो क्वेश्चन भी आते हैं, सेकेंडली यहाँ पर आपको एक बेटर अंडरस्टैंडिंग भी चाहिए अलॉन्ग विद the background. क्या बैकग्राउंड रहा है ये भी बेटर तरीके से पता होना चाहिए। तीसरा पेपर आपका आता है पेपर थ्री, जहां पर आपको इकॉनमी, इन्वायरमेंट, इंटरनल सिक्योरिटी और डिजास्टर मैनेजमेंट, ये चार टॉपिक्स हैं बेसिकली।
अगेन इसमें आपने इकोनॉमिक्स पढ़ तो रखी है, लेकिन इसको कैसे लिखना है ये आपने अभी नहीं सीखा होगा या नहीं प्रैक्टिस की होगी। एनवायरनमेंट भी आपने पढ़ रखा है, तो ये दोनों टॉपिक्स ऐसे अगेन हैं जो प्रीलिम्स में ऑलरेडी आपने पढ़ रखे हैं। इंटरनल सिक्योरिटी आपको पढ़ना पड़ेगा, लेकिन डिजास्टर मैनेजमेंट भी आपको पढ़ना पड़ेगा। हालांकि ये दोनों टॉपिक छोटे-छोटे हैं, बट स्टिल पढ़ना तो पढ़ना ही है, तो रीड करना यहाँ पर पड़ेगा। और लास्ट टॉपिक आपके पास आ जाता है paper 4, that is ethics, integrity and aptitude. और शायद ही कोई इसे बेटर तरीके से प्रिपेयर किया होगा। इनफैक्ट यही टाइम है जब आपको एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड अच्छे से रीड करना है और अच्छे से प्रिपेयर करना है। ये एक ऐसा टॉपिक है जो आपके रैंक को भी उठा देगा और सिलेक्शन भी करा देगा, इस वजह से अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो बेसिकली यहाँ पर आपको दो तरीके के सब्जेक्ट दिखे, एक है जो प्रीलिम सब्जेक्ट है जहाँ पर केवल आपको रिवाइज करना है और क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है, जो better start revising along with questions. और दूसरा टॉपिक है जो है मेंस के सब्जेक्ट, यहाँ पर आपको रीड भी करना है और रिवाइज भी करना है और साथ ही साथ में क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करना है। तो क्या Strategy होनी चाहिए, कैसे इन दोनों चीज़ों को मैनेज किया जाए। इन दोनों चीज़ों को मैनेज करने के लिए देखिए एक छोटा सा Planner यहाँ पर दिया गया है जो हम लोग फॉलो भी करेंगे। एंड इनफैक्ट जो लोग भी टेस्ट सीरीज़ लिए हुए हैं या फिर कहीं पर भी क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं तो you can also this strategy, ये Strategy आप भी फॉलो कर सकते हैं। इससे आपका सिलेबस भी कवर हो जाएगा, क्वेश्चन प्रैक्टिस भी हो जाएगी और एक कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा। यहाँ पर आप कर क्या सकते हैं, यानी कल से 29 अक्टूबर 30 अक्टूबर, यहाँ पर नियर अबाउट 3 डेज है। इन 3 दिनों में Geography की क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको करनी है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, पढ़ना नहीं है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है और साथ ही साथ में इंटरनेशनल रिलेशंस आपको सेल्फ स्टडी करना है। अगले 4 दिन 1 टू 5 नवंबर हिस्ट्री आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है। यहाँ पर हिस्ट्री में मॉडर्न हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर में दोनों की बातें कर रहा हूँ। This is art and culture and modern history, ठीक है। तो दोनों के बारे में यहाँ पर आप देखेंगे। अलॉन्ग विद that आपको इंटरनेशनल रिलेशंस ही अभी रीड करना है, यहाँ पर आप पढ़ते रहिए। 6 to tenth November Indian society question practice कर लीजिए, क्योंकि देखिए इंडियन सोसाइटी में कुछ ज़्यादा बड़ा होता नहीं है। कुल मिलाकर के अगर देखेंगे तो नियर अबाउट 40 टू 50 पेज की नोट्स होती है जिसे आपको रीड करना है, और ये काम आप 3 से 4 दिनों में बहुत ईजिली कर सकते हैं क्वेश्चन प्रैक्टिस के साथ। और साथ ही साथ में इंटरनेशनल रिलेशंस भी आप पढ़ते रहिए। 11 टू 15 नवंबर में पॉलिटी एंड गवर्नेंस की क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है और वर्ल्ड हिस्ट्री आपको पढ़ना है। सिमिलरली इसी तरीके से वर्ल्ड हिस्ट्री की क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए और फिर पढ़िए साथ ही साथ में। फिर नवंबर 25 तक इंटरनेशनल रिलेशंस के आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना है और इंटरनल सिक्योरिटी आपको पढ़ना है। ये छोटा टॉपिक होता है इंटरनल सिक्योरिटी, लेकिन फिर भी अगेन पढ़ना इंपॉर्टेंट है। 26 टू 30 नवंबर के बीच में you can practice economy questions, along with that you can read internal security. 1 to 5 नवंबर के बीच में इन्वायरमेंट डिजास्टर मैनेजमेंट के बारे में आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए और 6 टू टेंथ नवंबर, 11 टू ट्वेंटियथ दिसंबर को लेकर के यहाँ पर आप इंटरनल सिक्योरिटी को प्रैक्टिस करिए और ये पूरे टाइम आप एथिक्स इंटीग्रिटी को रीड करिए, पढ़िए, प्रैक्टिस करिए, सोचिए, जो काम आप कर सकते हैं वो करिए, क्योंकि ये बहुत ही super important, I would say this is super important topic.
तो ये चीज़ है। अब देखिए यहाँ पर हम लोग रिवीजन के दौरान में हर चीज़ को डिस्कस नहीं कर सकते हैं, अगेन टाइम भी परमिट नहीं करता है और दूसरी चीज़ की ये सारी चीज़ें अभी एक साथ नहीं कराई जा सकती हैं। तो यहाँ पर हम लोग करेंगे क्या, यहाँ पर हम लोग करेंगे बेसिकली लाइव क्लास के दौरान में जो भी क्वेश्चन प्रैक्टिस है, this thing we are going to be या we are going to tackle this, यही चीज़ हम लोग बेसिकली क्वेश्चन प्रैक्टिस ही देखेंगे। और उस क्वेश्चन प्रैक्टिस में आपको ये सीखना होगा कि आखिर में करना कैसे है, लिखना कैसे है, पढ़ना कैसे है। कुछ कॉन्सेप्ट्स को ऑब्वियसली हम लोग रिवाइज करेंगे, कुछ कॉन्सेप्ट्स के बारे में देखेंगे और मेनली हमारा जो फोकस होने वाला है वो फोकस रहेगा हमारा मेनली आंसर राइटिंग पर along with current affairs. Current affairs जो मेंस ओरिएंटेड है उसको लेकर के हम लोग यहाँ पर फोकस करेंगे। तो this will be mains oriented current affairs. तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हैं। क्लास कब से स्टार्ट होगी? क्लास कल से स्टार्ट हो जाएगी। Tomorrow onwards there will be class. Time रहेगा नाइन थर्टी टू टेन थर्टी, एक घंटे की क्लास रहेगी, बाकी पाँच दस मिनट ऊपर नीचे जो भी होगा वो चलता रहेगा। फिलहाल अगर ये बात किया जाए कि what strategy you should follow, कैसे टाइम को मैनेज किया जाए, तो टाइम मैनेज करने के लिए एक छोटा सा अगेन यहाँ पर आपको एक तरीका बताया गया है, आप अपने तरीके भी ढूंढ सकते हैं। जैसे GS के सब्जेक्ट को आप तीन घंटे दे सकते हैं, क्वेश्चन प्रैक्टिस को आप दो घंटे दे सकते हैं, ऑप्शनल स्टडी को आप फाइव आवर्स दे सकते हैं और करंट अफेयर्स के लिए दो घंटे का समय निकाल सकते हैं। इस करंट अफेयर्स में ऑब्वियसली हम लोग इंक्लूड कर रहे हैं न्यूज़पेपर रीडिंग भी। तो न्यूज़पेपर रीडिंग को लेकर के और जो भी मंथली मैगजीन अगर आप पढ़ रहे हैं या फिर कंपाइलेशन पढ़ रहे हैं या जो भी पढ़ रहे हैं, आपको इसी दो घंटे के ही अंदर में करना है, क्योंकि बाकी और भी सब्जेक्ट्स हैं, बाकी और भी टॉपिक्स हैं जो आपको इक्वली इंपॉर्टेंट और इक्वल टाइम डिस्ट्रीब्यूशन भी करना होगा। तो ये टाइम मैनेजमेंट करना है, ऐसे ही आपको करना रहेगा। There is no compromise and discipline is the key. Time ये वापस नहीं आएगा और यही टाइम है और मेक दिस लास्ट, ठीक है, अंत बनाइए, इसी को ख़त्म करिए। तो ये बेसिकली मेंस को लेकर के क्या हम लोग करने वाले हैं। कल से क्लास स्टार्ट होगी आप लोगों की। स्टार्ट हम लोग करेंगे अगेन Geography से। तो आपसे एक्सपेक्ट यही किया जाता है कि Geography के लाइव क्लास को आप ज्वाइन कर सकते हैं। It will be free of cost. Live classes जो होंगी वो फ्री ऑफ कॉस्ट होंगी, यहाँ पर आपको कोई चार्ज नहीं होता है। हाँ, जो रिकॉर्डेड लेक्चर्स अगर देखना चाहते हैं, रिकॉर्डेड लेक्चर्स का मतलब कि जो लाइव क्लास हुई है अगर आप ज्वाइन नहीं कर पाते हैं तो फिर आप रिकॉर्डेड देख सकते हैं। और इस रिकॉर्डेड के साथ ही साथ में आप जो मटेरियल हम लोग यूज़ करेंगे उस मटेरियल को भी एक्सेस कर सकेंगे। और इसके लिए टू नाइन्टी नाइन की मंथली मेंबरशिप आप यूट्यूब पर ले सकते हैं। तो this is YouTube membership, you can take this membership. एक चीज़ और यहाँ पर क्लियर करना चाहूँगा, देखिए मेंबरशिप कई बार क्या होती है, फेल हो जाती है, तो आप लोग आ, मतलब परेशान मत हुआ करिए। First thing let me clear it, ये जो मेंबरशिप होती है we do not manage this membership, YouTube manage करता है। तो अगर इनकेस फेल भी हो जाता है तो डू नॉट पैनिक, आपको रिफंड आ जाएगी या फिर यूट्यूब आपको किसी भी तरीके से बता देगा। तो आप पैनिक मत होइए एंड uh, ये बात सोचिए कि दिस इज़ आवर फॉल्ट, ये हमारी गलती से नहीं होता, ये यूट्यूब की ही, प्योरली यूट्यूब की बातें होती हैं, यूट्यूब की तरफ से ही होती हैं, ठीक है। सो ये चीज़ क्लियर करनी थी। तो आप ये ले सकते हैं मंथली मेंबरशिप और इसके बेसिस पे you can access to the recorded lectures and the materials, ठीक है। और बाकी live class it will be free. यहाँ पर आप इंटरैक्ट भी कर सकेंगे कमेंट बॉक्स में, जैसे कि कमेंट बॉक्स होता है तो वहाँ पर आप चैट बॉक्स में, सॉरी चैट बॉक्स में आप इंटरैक्ट भी कर सकेंगे। So this will be the thing. And class कल से स्टार्ट होगी, Geography के साथ स्टार्ट होगी, तो बस प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दीजिए और रिवाइज करना भी स्टार्ट कर दीजिए। इसके साथ ही साथ में आप लोग इंटरनेशनल रिलेशंस खुद से प्रिपेयर करना, खुद से रिवाइज करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। अब वो लोग जिनका Optional Geography है उनके बारे में सुन लीजिए। Again we are starting revision series for Geography. एक बार Revision Series ऑलरेडी चलाई जा चुकी है, अगेन दूसरी भी हम लोग Revision Series स्टार्ट कर रहे हैं। ये Revision Series उन लोगों के लिए भी फ़ायदा करेगी जो शेड्यूल नहीं कर पा रहे हैं अपने टाइम को। सेकंड, उन लोगों के लिए भी ये शेड्यूल रहेगा या फिर ये Strategy रहेगी जो लोग टेस्ट सीरीज़ लिए हुए हैं, और उन लोगों के लिए भी रहेगी जो टाइम मैनेज नहीं कर पा रहे हैं। तो टाइम मैनेज के लिए, बेटर रिवीजन के लिए, एफिशिएंट रिवीजन के लिए ये Strategy आप फॉलो कर सकते हैं। अगेन इसमें सफिशिएंट टाइम दिया गया है हर एक टॉपिक के लिए, जो टॉपिक जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही ज़्यादा उसको टाइम भी दिया गया है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर अगर बात करेंगे तो we will start with the perspective in human Geography. पुरानी Revision Series और इस वाले Revision Series में एक छोटा डिफरेंस यही रहेगा कि ये वाली Revision Series में हम लोग थोड़े से एडवांस क्वेश्चन को भी टैकल करेंगे। पास्ट ईयर के जो रहेंगे सो रहेंगे ही, थोड़े एडवांस Geography, थोड़े एडवांस क्वेश्चंस को भी हम लोग टैकल करेंगे। प्लस कोशिश ये भी करेंगे कि यहाँ पर जो मैगजीन्स आती हैं उनके भी नॉलेज को, उनकी भी चीज़ों को हम लोग इंटीग्रेट करें। प्लस साथ ही साथ में जो स्टैंडर्ड बुक्स हैं उनके भी कंसेप्ट्स को हम लोग रिवाइज़ कर लें। कोशिश हमारी यही रहेगी कि आप बेटर प्रिपरेशन कर सकें और एक बेटर आउटकम अपने एग्ज़ाम में लेकर के आएँ। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे पर्सपेक्टिव इन ह्यूमन Geography से और फिर ultimately models, theories and laws in Geography, population, settlement, economy, RDP, geomorphology, climatology, oceanography और जितने भी टॉपिक्स हैं, टोटल एंड टोटल ट्वेंटी टॉपिक्स हैं, इनको हम लोग कंप्लीट करेंगे। थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन बेटर प्रिपरेशन करना ये बहुत ज़रूरी है कि हर एक टॉपिक को आप लोग कवर करें। ये अल्टीमेटली कंप्लीट कर दी जाएगी आपकी फोर्थ ऑफ जनवरी तक एंड सेवन जनवरी से आप लोगों का मेंस एग्जामिनेशन है। तो कोशिश वैसे यही रहेगी कि जनवरी से पहले ही ख़त्म कर दिया जाए, थोड़े से फास्ट फॉरवर्ड हो करके हम लोग करेंगे, लेकिन फिर भी this is the time, fourth जनवरी को तो ख़त्म हो ही जानी है, इससे पहले भी कोशिश की जाएगी ख़त्म करने की। यहाँ पर भी देखिए जो लाइव क्लास रहेगी, यहाँ पर आप इंटरेक्ट कर सकेंगे and it will be again free. ये जो लाइव लेक्चर्स होंगे, लाइव क्लासेज होंगी, this will be free of cost. यहाँ पर आप इंटरेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर अगेन जो हमारा फोकस रहेगा वो मेनली रहेगा आंसर राइटिंग पर अलॉन्ग विद करंट अफेयर्स, और ये जो करंट अफेयर्स है वो मैगजीन्स को लेकर के है। जो टाइम होगी वो सेवन पी एम होगी, नाइन थर्टी पर है आपकी GS की क्लास एंड सेवन पर है, सात बजे है आपकी Geography Optional की क्लास। तो this is Geography Optional, this is GS, ठीक है।
So these are the things. और अगेन यहाँ पर भी जो भी रिकॉर्डेड लेक्चर्स होंगे या फिर जो मटेरियल्स यूज़ किए गए होंगे, आप इन दोनों को एक्सेस कर सकते हैं इन 199 प्लान। एक चीज़ और यहाँ पर क्लियर करना होगा, जब आप अगर सपोज GS की मेंबरशिप ले रहे हैं 299 में, तो फिर आप ऑटोमेटिकली एक्सेस कर सकेंगे Geography भी, मतलब आपको सेपरेटली ये 199 वाला प्लान लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Within 299 plan you can access GS along with Geography. तो दोनों ही मटेरियल, दोनों ही क्लासेस आप एक्सेस कर सकेंगे in the membership of 299, ठीक है। चलिए खैर, तो यही चीज़ बेसिकली यहाँ पर आज डिस्कस करनी थी। हम लोग कल से स्टार्ट करेंगे, अ, जो डिवी-, मतलब रिवीजन क्लास है, डिस्कशन क्लास है, और क्वेश्चन प्रैक्टिस करना शुरू कर देंगे। तो better start preparing from today itself, आज ही से प्रिपरेशन करना शुरू कर दीजिए। हम लोग मिलेंगे कल, टाइम आपको बताया जा चुका है, इसी टाइम पर हम लोग स्टार्ट करेंगे। जो लिंक रहेगी वो Telegram Channel पर पोस्ट कर दी जाएगी, तो आप Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा। GS की अलग Telegram Channel है एंड Geography Optional की एक सेपरेट अलग Telegram Channel है, तो दोनों को ही आप ज्वाइन करिएगा। दोनों का मतलब जो लोग भी अगेन, अ, अ, जिस भी टॉपिक के होंगे, GS वाले लोग GS में करिएगा, Geography वाले Geography में करिएगा। इस Telegram Channel पर आप अपने डाउट भी पूछ सकते हैं, जो भी आपके डाउट्स होंगे यहाँ पर आप पूछ सकते हैं। डाउट को भी अल्टीमेटली कोशिश यही की जाएगी कि वीडियो में जब हम लोग डिस्कस करेंगे तो वहाँ पर आपके डाउट्स को भी पिक कर लिया जाए, ठीक है। चलिए फिर स्टॉप करते हैं यहीं पर, कल मिलेंगे हम लोग Revision Series के साथ में। Till then good bye, thank you so much, good bye.